हेलो ट्रेडर्स, आज पीएनबी को हमने ट्रेड किया था एंड मॉर्निंग में स्टॉक का प्राइस कुछ कुछ इस एक लेवल के पास में चल रहा था, तब इसका स्क्रीनशॉट लेकर के एंड उस वक्त का जो भी प्रॉफिट या लॉस चल रहा था, प्रॉफिट चल रहा था बेसिकली, तो वो प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट लेकर के अपने TELEGRAM CHANNEL पर हमने शेयर कर दिया था आप लोगों के साथ में। ये एक लास्ट मूव था जो कि मॉर्निंग में हमें दिखाई पड़ा। हमारा एक्चुअल टारगेट था 74.70 और 74.75 पूरी रेंज थी 20 पैसे 30 पैसे की।
यार मेरा पीएनबी रुकने वाला नहीं।
हमने मार दिया साहब पीएनबी।
तो प्रॉफिट ले लिया।
अभी नहीं, पूरा रिकॉर्ड करें इसको चौहत्तर रुपये सत्तर पैसे तक, यहाँ से अभी एक रुपये और ऊपर, और नहीं तो एसएल दे देंगे।
आपसे हमें यही उम्मीद थी।
यहाँ तक प्राइस को जाना था बिकॉज ये बहुत अच्छा एक रेजिस्टेंस पॉइंट था। आज नहीं तो कल, अगर इस स्टॉक ने कल अप साइड का मूव कंटिन्यू किया, यानी कि ये इसके कुछ रेजिस्टेंस एरियाज हैं, अगर इन रेजिस्टेंस को ये अप साइड की तरफ ब्रेक करके आज के हाई को अप साइड की तरफ ब्रेक करके अगर ये गया तो 74.70 इसे ये टच करना चाहिए। अदरवाइज मे बी चांस है कि प्राइस आज के हाई और आज के लो के अंदर ही मूव करता रहे। ये दो चांसेस हमें इसके अंदर नज़र आ रहे हैं। सो बहुत बड़ा इसके अंदर प्रॉफिट हमने कवर नहीं किया, 4700 के अराउंड का कुछ का प्रॉफिट हुआ था, विच इज़ इनफ। प्राइस हमारा साइड भी हो गया, अगर टारगेट्स मिलते तो करीब 10-11 हज़ार या 12 हज़ार रुपये के आसपास का हमारा प्रॉफिट होता है। बट ज़रूरी नहीं कि हर बार हमें टारगेट्स मिलें या फिर हर बार ऐसा हो कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाए या हर बार ऐसा हो कि साइड वे हो जाए, बट चांसेस तीनों के होते हैं। आज प्राइस हमारा साइड वे हो गया तो बहुत बड़ा प्रॉफिट हम इसके अंदर से रिसीव नहीं कर पाए। ओवरऑल जब इसमें देखते हैं पीएनबी को हमने क्यों ट्रेड किया एंड बाई साइड में ही क्यों ट्रेड किया, आप देखोगे कि तीन दिन से, पिछले तीन दिन से मार्केट कंटिन्यू गिर रही है। 1 2 3, तीन बड़ी बड़ी रेड कैंडल्स फॉर्म की हैं। सारे लेवल्स को हम रिमूव कर देते हैं। अभी लास्ट के वीडियो में हमने आपको कुछ चीज़ें बताई थी, जैसे स्विंग्स के पास में वॉल्यूम्स को कैसे काउंट करते हैं, स्विंग्स के पास में जब वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं तो उसके थ्रू लेवल्स हम लोग कैसे निकालते हैं। जैसे कि इस पूरे ट्रेंड के दौरान हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल्स फॉर्म हो रहे थे या जो स्विंग्स फॉर्म हो रहे थे वो कौन से थे, एंड इन स्विंग्स के बाद में देखिए एक ये हाई लगा एंड वापस से देखिए प्राइस ने क्या किया ना, और ये सबसे लास्ट वाला था जो कि कल के सेशन का लो पॉइंट था। बेसिकली यहाँ पर इंपॉर्टेंट कैंडल या फिर जो हमारी मास्टर कैंडल निकल के आएगी वो है ये ब्लैक वाली कैंडल। अब यहाँ पर एक और ये दो, ये दो लाइंस जो भी हमने ड्रॉ की है ना, ये हमारे हैं पॉइंट ऑफ एक्शंस पीएनबी के लिए, और ये दोनों ही बहुत अच्छे लेवल पर फॉर्म हुए हैं।
यहाँ पर वॉल्यूम एंड प्राइस इन दोनों के एनालिसिस के अकॉर्डिंग और जो हमारे स्विंग्स लगे हैं इसके थ्रू हम अपने ये लेवल्स निकालते हैं। अभी के लिए ये मान के चलिए कि आज के लिए हमारे जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था या वो कैंडल जहाँ से हम लोगों को रीडिंग करनी थी वो थी ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर की कैंडल। अब यहाँ से हम लोग रीड करते हैं कि देखिए ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर के नीचे प्राइस हमारा नहीं निकला, डाउन साइड की तरफ जाने की कोशिश की, प्राइस ऊपर चला गया। यहाँ पर भी देखिए डाउन साइड की तरफ जाने की कोशिश की, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकल गया। और जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स थे उन इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग प्राइस में ये वाला एक इंटरनल स्ट्रक्चर है जो कि डिक्रीजिंग लोस के साथ बना। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की जो वॉल्यूम है वो कम है एंड इसका हाई मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो ये वाला पॉइंट और दूसरा ये वाला एरिया, ये दोनों है मेरे लिए इम्पॉर्टेंट। इम्पॉर्टेंट का मतलब समझ रहे हैं कि जहाँ से हमें ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने के लिए देखने हैं, और रेफरेंस कैंडल का मतलब कि वो कैंडल जहाँ से हम लोग अपनी रीडिंग्स को कंटिन्यू करते हैं, जिसके बेसिस पर हम आने वाले जितनी भी कैंडल्स होती हैं उसका अनुमान लगाते हैं या फिर प्रिडिक्शन लगाते हैं। डाउन साइड की इस वाली रेंज को हम कर देते हैं डिलीट, जो अपना लेवल था। अब यहाँ पर मेरे लिए कौन से लेवल्स निकला है, एक तो ट्वेंटी एंड सेकेंड है मेरा ये ट्वेंटी फिफ्थ। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हमें चलना है। याद रखना हम लोग बाई तभी करते हैं जब प्राइस में हमें कोई स्विंग, कोई रेजिस्टेंस, अपने एंट्रीज की कंफर्मेशंस ऐसी चीज़ें मिलती हैं, हम तभी उसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। एक तो ये हो गया हमने लेवल्स निकाली है। अब हम बाई क्यों कर रहे हैं, देखिए सबसे सिंपल सी चीज़ है, प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ लगातार गिर रहा है। जैसे कि यहाँ पर देखिए ये है ना, एक दो तीन चार पाँच गिर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर लोज कंटिन्यू ब्रेक हो रहे हैं, ये देखिए लगातार लोज ब्रेक हो रहे हैं, यानी कि नए लोज लग रहे हैं। लोज लगना एक बात होगी। अब हम जब इसका माइन्यूट प्राइस एनालिसिस करते हैं, अब जितनी भी कैंडल्स हैं हम लोग इसको और डिवाइड करते हैं और इसको पढ़ते हैं। देखिए कुछ चीज़ें हैं, अभी हमने बोला ना माइन्यूट प्राइस एनालिसिस, छोटी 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 से छोटी भी चीज़ को हम लोग यहाँ पर नोट करते हैं। जैसे कि हम इनको भी रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर देखिए हुआ क्या, एक लो लगा, क्लोजिंग कहाँ हुई है प्रीवियस कैंडल के नीचे, ग्रीन वाली कैंडल क्लोजिंग कहाँ हुई है इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे, ये क्लोजिंग कहाँ हुई है इस रेड वाली कैंडल के नीचे, क्लोजिंग कहाँ हुई है इस रेंज के अंदर, इस रेंज के अंदर। समझ पा रहे हैं? प्राइस जब जब डाउन साइड की तरफ क्लोज कर रहे हैं नीचे की तरफ गिर रहा है। अब यहाँ से क्या हुआ ना, दो दिन से प्राइस ने डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग बंद कर दी है, की ही नहीं है इसने। ये किस तरह के सिम्टम्स हैं, पहली चीज़। अब हम लोग जब इसे वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग रीड करते हैं तो यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, यहाँ पर तो बढ़ी ना वॉल्यूम्स, ये देखिए यहाँ पर भी बढ़ी हैं वॉल्यूम्स, यहाँ पर भी बढ़ी हैं वॉल्यूम्स, यानी कि प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है। सबसे पहली ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल, इसने वॉल्यूम इंक्रीज की ही नहीं, यहाँ पर वॉल्यूम्स डिक्रीज हो गई हैं, नेगेटिव वॉल्यूम्स डाउन पड़ रही हैं एंड यहाँ पर जो पॉजिटिव वॉल्यूम है ये अप में जा रही है। यहाँ पर पता है जब हम आपसे कह रहे हैं माइन्यूट प्राइस एनालिसिस, तो हम लोग कैंडल और वॉल्यूम्स की छोटी से छोटी हरकत को भी बहुत गौर से देखते हैं। जैसे कि आप शायद अभी ना देख पा रहे हो, लेकिन यहाँ पर तीन चीज़ें हैं, तीन चीज़ें जो सामने ही बिल्कुल दिख रही हैं। जैसे कि सबसे पहली, वॉल्यूम्स ज़्यादा हैं। दूसरा, प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर ओपन और क्लोज कर रही है मार्केट। तीसरा, ये जो ग्रीन कैंडल बन रही है ये एक पिन बार है। जैसा ट्रेडिशनली आप मार्केट में देख रहे हो कि कोई भी पिन बार का वैसा यूज़ कर रहा है, हम लोग बेसिकली पिन बार को कुछ कॉम्बिनेशंस के साथ में यूज़ करते हैं। दो या तीन कैंडल्स को आपस में कंबाइन करने के बाद में ही एक पिन बार का असली जो पोटेंशियल होता है वो सामने निकल के आता है। हम लोग ऐसे ही नहीं कि बस एक पिन बार बनी और हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, ये तरीका नहीं होता। तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग भी हमारी पिन बार बहुत फिट बैठ रही है, यानी कि कैंडल भी बुलिश, प्रीवियस कैंडल से जब हम इसको मर्ज करें या रीडिंग करें तो भी ये हमको समझ में आ रहा है कि एक बुलिश सिग्नल होगा, क्योंकि सेल ये इस रेड वाली कैंडल के नीचे ही होगा, इसके ऊपर है मतलब कि ये बुलिश है। और यहाँ पर जो वॉल्यूम्स हैं, ये ग्रीन वाली जो पॉजिटिव वॉल्यूम्स हैं वो ज़्यादा हैं और इसके पहले डिक्रीजिंग फॉर्म हुए हैं, यानी कि रेड वॉल्यूम्स कम है। कितने साफ साफ सिग्नल हैं कि यहाँ से पी एन बी बाई हो बाई हो सकता है या नहीं हो सकता है, ये अलग बात है। ये पॉजिटिव मोड में है, ये स्ट्रॉन्ग मोड में है और ये वीक तो फिलहाल नहीं है, भले ही लो लग रहे हैं, बट ये वाली जो कैंडल है ना ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर की कैंडल, ये हमारी मास्टर कैंडल बनी। इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग हम क्या देख रहे हैं कि ये वाली जो रेड कैंडल है हमारी, इसका हाई मेरे लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट है और जो दूसरी कैंडल में ड्रॉ की थी वो थी ये वाली। आई होप कि समझ में आएगा कि डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग कैसे रीडिंग्स कर। आप देखिए, ये हम लोग पहले के वीडियोस में भी हम बोल चुके हैं कि इतने इत्मीनान के साथ में आप तभी काम कर पाओगे जब सारी चीज़ें आपके कंट्रोल में होंगी। तो बस बातों ही बातों में एक चीज़ निकल के आई कि सत्रह करोड़ की पेनल्टी लगाई गई है, जिन पर लगाई गई उनका नाम आप जानते ही हो। इस तरह की पेनल्टी, अब आप खुद ये समझो कि जब हम उनके वीडियोस पहले भी देखे थे, मतलब ऐसे आप स्क्रॉल करते रहोगे तो आपको दिख ही जाते हैं, तो पहले भी एक दो बार हमने उनके वीडियोस देखे, ठीक है, हम बहुत ज़्यादा जज नहीं करेंगे, लेकिन हमें जो देख करके समझ में आया बहुत चकाचौंध एक तरह से दिखाई जाएगी। एक तो वीडियो हमने देखा था कि हाथ में बहुत सारे नोट, पाँच सौ के या जो भी रहे हैं, बहुत सारे नोट पकड़े बैठे हैं कि मुझसे तो मेरा ही प्रॉफिट नहीं संभाला जा रहा और आप हमसे क्वेश्चन कर रहे हैं, जैसा भी था वो वीडियो। तो कुल मिलाकर के गाड़ी, ये मोटी मोटी गड्डी, पैसे, ये सब दिखाए जा रहे हैं। समझ रहे हैं ना किस तरह से क्या क्या इमेज क्या प्रोजेक्ट करने की कोशिश की जा रही है कि देखो ऑप्शन ट्रेडिंग करो, इतना पैसा आएगा आपके पास, और उसके ऊपर वो एल्गो शॉर्ट रिटर्न टाइप की, मतलब बहुत सारी ऐसी निगेटिव चीज़ें हैं। इनसे हम हमें क्या समझ पाना चाहिए, एक समझदार इंसान या जो फिर विज़न जिसका क्लियर है उसको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर पोर्ट्रे क्या करने की कोशिश की जा रही है। तभी ये बात निकल के आई कि मुझे ऑप्शन ट्रेडिंग करने का शौक था और उसे करवाने का, मेरा घर बिक गया और उसने अपना महल खड़ा कर लिया। कितना आसान, इतना इजी कि दुनिया में इससे ज़्यादा आसान कोई कोई काम है ही नहीं। एक ऐड आता है तो उसमें एक बारह साल का बच्चा है, उससे ट्रेड करवा रहे हैं, हे कम हियर यार, और can you show me your profit, इस तरह की चीज़ें। मतलब कुछ रहा ही नहीं, कोई भी ट्रेडिंग कर ले, इतना ही आसान हो तो फिर दुनिया के सारे प्रोफेशन को आदमी छोड़ दे, सारे प्रोफेशंस को छोड़ दे, यहीं पर आकर के ट्रेड करने लग जाए।
आपको आगे की तरफ बढ़ना है ना, हमने 20 बार आपसे कहा कि सीढ़ी क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, इस तरह से स्टेप बाय स्टेप हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहला, सबसे पहला काम, हम कितनी ही बार एक ही चीज़ बोलें क्योंकि वही ही बातें हैं, आपको सबसे पहला एक ही काम करना पड़ेगा कि स्टॉक में प्रॉफिटेबल हो जाओ सबसे पहले, वरना सिवाय लॉस के, सिवाय लॉस के कुछ होगा नहीं, कुछ नहीं होगा इसके अंदर। इसको ऐसे ही समझ लो, कितने बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं, आप, हम किसी का नाम ऐसे नहीं लेते, मतलब यूट्यूब पर कई सारे चैनल्स हैं जो कि एक तरह से एक्सपोज किए गए हैं और वो सारे सभी में आप देखो कि सब ऑप्शंस कर रहे हैं, सभी ऑप्शन कर रहे हैं, इतना आसान बना के रखा गया है ऑप्शंस। लेकिन एक बात जो हम आपको समझा, कोशिश हम करते समझाने की, ये इतना आसान नहीं है, नहीं है ऑप्शन ट्रेडिंग इतनी आसान, अच्छी है लेकिन ईजी नहीं है। ज़िंदगियाँ कम पड़ जाती हैं लोगों की। प्राइस एक्शन को समझो, वॉल्यूम एनालिसिस को समझो, रीडिंग्स को समझो। अभी जैसे हमने रीड किया ना, ये इत-, इत्मीनान के साथ में आपको बैठ करके करना पड़ेगा। मार्केट खुली बस वैसे ही, यहाँ से ग्रीन कैंडल, ये बाई हो रहा है, सेल कर दें, अच्छा बाई है, ये सेल कर दें, बाई कर दें, सेल कर दें, प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट हो गया, और कर दें ट्रेडिंग। और करने के चक्कर में जितना प्रॉफिट था वो सब चला गया। अरे दस हज़ार का प्रॉफिट किया था वो चला गया, जस्ट इमेजिन पूरा जीरो हो गया। अच्छा फिर से करें, पाँच ही हज़ार करेंगे, पता चल रहा है वो धीरे धीरे आपका लॉस में आ गया। अब हमें लॉस रिकवर करना है, फिर धीरे धीरे प्रॉफिट में आ गया, ओके प्रॉफिट में आ गया, थोड़ा सा और कर लेते हैं, फिर वो लॉस में चला गया। लास्ट में देखोगे लिया दिया कुछ नहीं, बट ब्रोकरेज ही आपने जो जनरेट कर दी वो हज़ारों रुपए की ब्रोकरेज जनरेट कर दी। ब्रोकर ने कमाया आपसे, गवर्नमेंट ने कमाया आपसे। अभी छः से नौ फिर से सेशन स्टार्ट होने वाला है। अभी देखो कितने लोगों का क्या क्या होने वाला है। बी अवेयर, आप जिसको चाहो वीडियो शेयर कर सकते हो, जिसको भी चाहो वीडियो शेयर कर सकते हो, कम से कम अगर वो अर्ली स्टेज में है तो उन चीज़ों को शुरुआत में संभल, संभल जाए, समझ जाए। ये ऐसी बात है ना तो कहीं इसके ऊपर कोई आपको डिस्कशन करते हुए मिलेगा, ना इसको कोई समझाते हुए मिलेगा, ना ही इसके ऊपर आपको एजुकेशन कहीं नहीं मिलेगी। आप ही को करना है, अपने पोटेंशियल से करना है। ये हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर हमने ये सब कर लिया। अब हम आते हैं lower time frame. Lower time frame पर हमने क्या देखा कि ये वाली जो कैंडल थी, ये जो ग्रीन वाली कैंडल देख लो, हमारी इस वाली लाइन और अपर लाइन जो थी इसके ऊपर जाकर के क्लोजिंग की इसने, यानी कि 915 की कैंडल के हाई के ऊपर इसने क्लोजिंग कर दी। हमारे लिए जो एंट्री की फॉर्मेशन बन रही थी वो इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई पर हमें एंट्री लेनी थी, ग्रीन वाली कैंडल के हाई पर। तो यहीं पर अपने ऑर्डर्स हमने लगाए थे four seventy two point two zero, सारे ऑर्डर्स यहीं पर मिल गए थे हम लोगों को सेवेंटी टू पॉइंट टू जीरो पर। और जो टारगेट हमें बुक करना था वो तो लाइन थी अप साइड की जो भी आपने देखी होगी, लेकिन यहाँ पर लास्ट में जो हमने बुक किया है तो बिल्कुल ब्रोकर ने हमें एग्जिट करवाई है। जो स्टॉप लॉस हमने लगाया था जस्ट यहाँ से 20 पैसे नीचे हमारा स्टॉप लॉस था 65, ये 85 थी ये वाली लाइन। एक प्रोफेशनल अप्रोच ये बोलती है आपसे कि मार्केट का ही पैसा लेकर के मार्केट को देना है, मार्केट का ही पैसा लेकर के आप मार्केट को दो। मार्केट को दो का मतलब कि जो भी स्टॉप लॉस जाना चाहिए वो कम से कम मार्केट का पैसा हो। हम लोग अपने पास से लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख लगा दो, कुछ नहीं हो। जिस मार्केट में आप बैठे हो, आप पूरी प्रॉपर्टी बेच दो, यहाँ पर 0.5% का असर नहीं पड़ेगा। इतन यहाँ पर हम लोग बैठे हुए हैं।
क्या लग रहा है आपके एक लाख और दो लाख रुपए लाने से यहाँ क्या हो जाएगा? कोई असर नहीं पड़ने वाला एक्चुअली इसको। हम अगर दस हज़ार रुपये मान लीजिए कम से कम बहुत धरातल पर रह करके हम अब कोशिश करते हैं कि हम आपसे कोई भी अगर बात करें तो बहुत उसका स्तर एक लॉजिकल स्तर हो, एक रियल रियलिटी की तरफ, मतलब लार्जर देन लाइफ चीज़ें कि ये वो, और हम हेलीकॉप्टर और ये आसमानों पे उड़ करके बातें करें तो उससे गलत चीज़ें पोर्ट्रे होती हैं। वहाँ पर फिर एजुकेशन रह ही नहीं गई, एजुकेशन सिर्फ एक माध्यम बन गया वहाँ तक जाने का। आप अच्छे से एजुकेट हो, वो सारी चीज़ें तो ऑटोमेटिक आ ही जाएंगी, वहाँ तक जाना ही किसे है। एक नॉर्मल सुटेबल लाइफ अपने पास हो, ठीक ठाक लाइफ अपने पास हो, बाकी अगर आपका प्रोसेस सही रहा तो आप वहाँ तक भी पहुँच जाओगे। लेकिन अगर किसी की देखा देखी, उसने ऐसा दिखाया, हालांकि खुद वो वहाँ पर नहीं है, वो दिखा रहे हैं कि वो वहाँ पर है। इस तरह से जब आप काम करते हो तो साइकोलॉजिकल स्तर पर आपका जो माइंडसेट है ना, वो प-, पढ़ाई लिखाई पर, प्रैक्टिस पर, पेशेंस पर रहता ही नहीं है, आपको वहाँ जाना होता है। आई होप कि हम अपनी बातों को समझा पा रहे हैं। तो जब भी काम करो, जैसे कि मॉरल ऑफ द स्टोरी, कम से कम पाँच हज़ार रुपये लेकर के आओ, पाँच हज़ार या दस हज़ार रुपये लेकर के आओ। कैपेबिलिटी अपने अंदर लाने के लिए पाँच हज़ार रुपये ही आपके अकाउंट में उतना ही काफ़ी है। कैपेबल आप हो, पाँच हज़ार रुपये से ट्रेडिंग स्टार्ट कर दो, आपकी कितनी कैपेबिलिटी है पता चल जाएगा। अगर आप कैपेबल हो, पाँच का पचास बन जाएगा, टाइम लगेगा, एक ही रात में नहीं हो जाता। हो सकता है आपको दो साल, डेढ़ साल, एक साल लगे पाँच का पचास होने में, लेकिन अगर आपने पाँच का पचास कर लिया तो वो फोर्टी फाइव थाउजेंड वो पैसा होगा जो कि आपसे मार्केट ले ही नहीं सकती। यहाँ पर एक्चुअली हमने जो काम किया वो पाँच का पचास करने पर नहीं किया, पाँच हज़ार रुपये से हम अपनी कैपेबिलिटी को इंक्रीज़ कर रहे थे। वो तो पचास तो हो गया, हम करने नहीं आए थे पचास हज़ार, हम बस अपनी कैपेबिलिटी को इंक्रीज़ करने आए थे, अपने आप को कि हम मार्केट में काम करने के लायक हैं, इस चीज़ को मजबूत करने आए थे। वो हुआ, वो पचास हज़ार तो वो आ गए, हम उधर देख ही नहीं रहे हैं। काम ऐसे होता है, एक प्रोफेशनल अप्रोच ऐसे काम करती है। आप दो लाख लेकर के आओ, मार्केट ले लेगी, फिर से आप दो लाख लेकर के आओ, फिर मार्केट ले लेगी, फिर से आप दो लाख लेकर के आओ, फिर मार्केट ले लेगी, फिर आप लेकर के आओ, फिर मार्केट ले लेगी। पैसा कम या ज़्यादा आप लेकर के आ रहे हो, मार्केट को फ़र्क, कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कैपेबल हो, कम पैसे से ज़्यादा पैसा बन जाएगा, कैपेबल नहीं हो, ज़्यादा पैसा ले आओ, चले जाओ। Thanks, goodbye and we will meet again.